Hello friend this is Paritosh और आप देख रहे हैं आई स्पीक अबाउट मनी आज इस वीडियो में हम बात करने वाले, हमने कुछ साल पहले, एक साल पहले एक कैंपेन चलाया था जिसमें मैंने insurance Misselling के लेके काफ़ी सारी वीडियोस बनाई थी, जिसमें मैंने सॉल्यूशन बताया था कि आप किस किस तरीके से अगर आपके साथ धोखा हुआ है, चीट हुआ है तो आप अपना पैसा किस तरीके से निकाल सकते हो। उसमें मैंने पूरा डिटेल में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया हुआ है। मैं यहाँ पर रिपीट तो नहीं कर रहा, लेकिन मेरे पास आज भी कई सारे मेल्स आते हैं, सबके क्वेश्चन सेम होते हैं, आंसर सबको मुझे एक देना होता है, तो मुझे लगा एक वीडियो बना देना चाहिए। तो देखो, अगर Insurance Misselling का छोटा सा ब्रीफ दे देता हूँ। ये बहुत कॉमन हो चुका है बैंक्स में और मैंने देखा है कि लोगों ने अब इस पर धंधा भी बना लिया है। धंधा कैसे कि वो आपका insurance का पैसा निकालने के लिए आप ही से पैसा चार्ज करते हैं, आप ही का मेहनत का पैसा है जो आपके बैंक ने या किसी insurance एडवाइजर ने आपको मिस सेलिंग करके ये प्रोडक्ट दे दिया है और आप फंस चुके हो उस चीज़ में, और उसी चीज़ को पैसा निकलवाने के लिए जो कि सिंपल प्रोसेस है आपसे फीस चार्ज कर लेता है, कमीशन चार्ज कर लेता है। मतलब मैंने ऐसे लोगों के साथ अप्रोच किया है, ऐसी कंपनियों को मैं देख रहा हूँ कि ऐसी कंपनियाँ भी आ चुकी है अलग अलग नाम से जो आपको इस तरह के समाधान देती है और बेसिकली आपको बोलती है कि हम आपका पैसा निकलवाएंगे और उसके लिए वो आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी चार्ज करती है जो कि नॉन रिफंडेबल होती है, देन फिर आपसे परसेंटेज भी चार्ज करती है अगर पैसा वापस मिलता है। ये सारा स्टेप्स मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है और ऐसा नहीं कि मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूँ। मेरे पास 10-11 साल मैं बैंक में काम कर चुका हूँ, H D F C, I C C और आपका H D F C, I C C, Kotak Mahindra, इनमें कॉर्पोरेट बैंकिंग में काम कर चुका हूँ। ये केसेस मैंने देखे हैं और यहाँ पे भी जब वो मैंने कैंपेन्स वीडियोस बनाई थी तो उसमें मैंने काफ़ी सारे लोगों की हेल्प करी थी। मैं अपना वो नहीं कह रहा, उन लोगों को मैंने प्रोसेस बताया था, उसी प्रोसेस के थ्रू उनको पैसा मिला है। तो वो प्रोसेस आप भी कर सकते हो, किसी को कमीशन देने की जरूरत नहीं है। जिस तरीके की कंपनी आई उन्होंने धंधा बना लिया अपना कि आपका पैसा निकलवाने के लिए आप ही से पैसा लेगी, भाई आप ही का तो पैसा है मेहनत का, आप लीजिए स्टेप्स, लीगली जाना पड़ेगा। इसके लिए देखो पंद्रह दिन का एक free look period, free look look period होता है। पहले उसमें अगर पॉलिसी कैंसिल कर सकते हो, डायरेक्टली आपको insurance company में जाना है, वहां कर सकते हो। दूसरा नहीं करना तो सबसे पहले insurance company में मेल कीजिए, विद इन अ थर्टी डेज आपको वो मेल का, मेल का जवाब देंगे। उस मेल की कॉपी को आपको ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल जो कि उनके ही बॉन्ड के पेपर के डॉक्यूमेंट के पीछे आपको मिलेगा, उसमें भेजना है। वो बॉन्ड का डॉक्यूमेंट का ऑब्वियसली वो जो आंसर देंगे वो आप, आप ही इल्जाम लगाएंगे, आपको ही बोलेंगे कि आप ही की गलती है, आप ही की गलती है। Insurance company कभी अपने पे ब्लेम नहीं लेंगी। तो कुछ नहीं करना। हर सिटी का एक insurance ओम्बड्समैन का ऑफिस होता है, बीमा लोकपाल का ऑफिस होता है, उन्हीं सारे ट्रेलिंग मेल्स को आपने उनको भेजना है। जैसे दिल्ली की बात करूँ तो आलिफ, आसिफ अली रोड पर है, आप देखोगे बीमा लोकपाल डालिए गूगल पे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। उस पर वो सारे ट्रेलिंग मेल लगाना है आपने, वहां पे सारा का सारा ऐसे के ऐसे ही शेयर करना है। विद इन तीस दिन के बाद करना है। आप बोलो कि मेरे जाने के बाद अब कल से जब रिप्लाई कर, कल डायरेक्टली बीमा लोकपाल में डाल दोगे, वो जवाब नहीं करेंगे, एंटरटेन नहीं करेंगे। तीस दिन के बाद, मतलब तीस दिन के अंदर अंदर आपको रिस्पॉन्स जैसे ही insurance company से आता है वो मेल को ट्रेल करना है आपको। जब उसमें सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्स नहीं मिलता और हंड्रेड परसेंट वो आपको सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्स देंगे ही नहीं, वो आपको ब्लेम आप ही को करेंगे कि आप ही की गलती है, आप, आपने क्यों पॉलिसी ली, आपको टाइम मिला था फ्री लुकिंग पीरियड में कैंसिल करने का तब क्यों नहीं करा, आप ही पे ब्लेम करेंगे। तो ये ऐसा नॉर्मल है, बड़ा कॉमन है ये चीज। तो वही सारे ट्रेलिंग मेल्स को आपको बीमा लोकपाल में भेजना है। मैं यहाँ पे ब्रीफ में बता रहा हूँ, कोई दोबारा से प्रोसेस नहीं बता रहा, क्योंकि इस पे मैंने पूरी एक्सप्लेनेटरी वीडियो बनाई हुई है, लिंक डालूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वो रेफर कर लीजिएगा। और बीमा लोकपाल पे क्या होता है, 90% केस में वो जब बीमा लोकपाल तक चले जाती है तो उससे पहले insurance company आपको फोन करके सेटल करने की कोशिश करती है। वहां पे बोलेगी कि हम चलो ठीक है आपका पैसा, मैंने 60% केसेस में देखा है कि पैसा तभी रिफंड हो जाता है। वो कहते हैं कि हम आप कैंसिल चेक दे दीजिए, हम आपको दे देंगे। आपको पूरा केस स्टडी करके लिखना है कि क्या क्या गलतियां, क्या क्या मुझसे बताया गया है, क्या क्या मुझे एफडी बता के insurance दे दिया गया है, ये सब पूरा लिखना है। ऐसा नहीं डायरेक्टली आपने कुछ भी कीजिए, आपको एक पूरा फॉर्मेट करके, पूरा केस स्टडी करके लिख के भेजना है वहां पे, ठीक है। और जिन लोगों के साथ मिस सेलिंग हुई सिर्फ उनको करना है। आपको पूरा प्रोडक्ट मालूम है और आपने सर सोचा कि चलो इसका फायदा उठा लिया जाए, आपको एंटरटेन करेंगी नहीं करेंगी, ठीक है। तो अगर सच में जैसे कि इलस्ट्रेशंस पे आपने साइन नहीं करे, आपको सच में झूठ बोल के पॉलिसी बेची गई, तो कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकल जाएगा आपका उसी के उसी इसी इसी प्रोसेस में। उसके बाद जब बीमा लोकपाल पे जाता है केस, तो बीमा लोकपाल आपको हियरिंग की डेट देता है कि भाई इस डेट को आपकी हियरिंग है। आप लोग घबरा जाते हो, हियरिंग का मतलब कोर्ट होता है, तो ऐसा कुछ नहीं है, बहुत सिंपल सा है। एक सामने जज होगा, नॉर्मल रिप्रेजेंटेटिव होगा कोर्ट का, एक insurance company से रिप्रेजेंटेटिव होता है और आपको बुलाया जाता है। आपके अलावा किसी तीसरे पर्सन को इन्वाइट नहीं किया जाता, ना उनको अलाउ होता। आपको अपना केस सब उनके सामने रखना है। 90% मामला वहीं सुलझ जाता है, वहीं सेटल्ड हो जाता है। insurance company कहती है या तो पूरा पैसा वापस कर देती है या आपको बोलती है ठीक है कि जो पॉलिसी पेडअप का पैसा होता है वो हम आपको दे देते हैं। पॉलिसी पेडअप का मतलब जितना प्रोपोर्शनेटली पैसा पे करने को 20 साल के बाद मिलता है वो हम आपको अभी दे देते हैं। तो ये 90% 95% केसेस वहीं हो जाते हैं। फिर भी नहीं होता तो और आगे फर्दर जा सकते हो, लेकिन उससे ज्यादा जरूरत मुझे नहीं लगता कभी किसी को पड़ी है। तो वही मामला हो जाता है, पूरा का पूरा सेटल्ड हो जाता है। तो ये बहुत सिंपल प्रोसेस है। इसके लिए किसी आपने किसी कंपनी को नहीं पिकअप करना कि वो आपका मामला you know आपको इसका समाधान देंगी और आपसे कमीशन चार्ज करेंगी, रजिस्ट्रेशन फी करेंगी। भाई आप ही का मेहनत का पैसा, आप ही से झूठ बोल के पॉलिसी ली दी गई है, तो आपको सॉल्यूशन आपको निकालना है। किसी तीसरी पर्सन से कंसल्ट लेते हो तो वो ट्वेंटी परसेंट तो आपका रख लेगी। ऑलरेडी पॉलिसी पेडअप में पैसा थोड़ा सा कम मिलता है, वो ट्वेंटी परसेंट आपका रख लेगी, तो आपको फाइनली आउटपुट कम मिलेगा, आपको तसल्ली होती है चलो कुछ तो मिला। लेकिन ये स्टेप्स वही करेंगी जो मैं आपको बता रहा हूं। तो मैंने इस पर डिटेल वीडियो बनाई है, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, आप एक बार रेफर कर लीजिएगा। इसके अलावा भी कोई डाउट हो, कोई सवाल हो, तो यू आर वेलकम. नीचे कमेंट कीजिएगा, मेरी मेल आईडी आपको मिल ही जाती है, वहां पे मेल कर सकते हो। लेकिन मेरे पास बहुत मेल आते हैं तो मैं सबके रिस्पॉन्स नहीं कर पाता, तो प्लीज मेरी वीडियो देखने के बाद, ये सारे स्टेप्स लेने के बाद भी स्टिल अगर आपके, आपका सोल्व नहीं होता तब मुझे भेजिएगा। अगर आपने ये स्टेप्स नहीं लिए और मुझे मेल कर रहे हो तो देखो मैं आपकी हेल्प नहीं कर पाऊंगा, पहले आपको अपनी हेल्प करनी पड़ेगी, पहले आपको ये स्टेप्स लेने पड़ेंगे। ये सारे स्टेप्स लेने के बाद जो इस वीडियो में और नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी हुई है उस वीडियो देखने के बाद ले रहे हो, उसके बावजूद भी अगर आपको कोई सॉल्यूशन नहीं निकलता, मैंने यहाँ पे काफी लोगों की हेल्प करी है, मैं आपकी भी करूंगा, लेकिन पहले आपको अपनी तरफ से ये स्टेप्स लेने हैं। तो आई होप इस वीडियो से आपको कुछ तो हेल्प मिलेंगी, और मुझे लगता है कि अगर आपके साथ भी मिस सेलिंग हुई है तो इस स्टेप्स को लीजिएगा, आपको हेल्प मिलेंगे। और मैं चाहता हूं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा जिनको आपको लगता है जरूरत है। हम मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।